हाई किड मॉनिंग दोस्तों तो राइट की जो है सुरुबाद हो चुकी है अपना पतानी व्लॉग में सूट कर पहूंगा यानी बठा अपना जुवार तयार है हेलमेट के उपर इसको माउंट करा है और यह जो फॉन जिससे में रिकॉर्ड कर रहा हूं इसी से अपने को मज अपने दोस्तों के साथ गर्फ्रेंड के साथ मेरे ट्रेवलिंग पार्टनर सर्माजी सर्माजी हमारे तो दोस्तों यह हमारी क्लेमर मोटर साइकल जो अभी दो महीने पुरानी है अपनी इस राइट के लिए जिस पर मैं और पापा दौनों जाने वाले हैं यहां से सिदा खार्टु स्याम बाबाजी के पास दर्शन करने राजिस्थान और जैसा सोचा था जो म सब्सक्राइब करने के लिए उसका कोई यूज नहीं हुआ क्योंकि वह अनकमफर्टेवल फील हो रहा दा और मुझे लग रहा है कि उस पर चालान भी हो सकता है मैंने कुछ यूट्यूब पर वीडियो देखी क्योंकि फॉन है 6 इंच और आदा हेलमेट तो ऐसी कवर हो गय सब्सक्राइब चार बज़े का टाइम है पांच बज़े का अभी जब हम निकले और इस फॉन की कॉलिटी देख लो आप लोग यह है एक सबने प्रोजिससे मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं अक्च्वल मैं पापा बाइक चला रहा है पापा इतने ज्यादा एकसाइटीद इस राइट को लेके कि आप इमेजन नहीं कर सकते और एक चीज क्योंकि राइट तो पूरी होगे तीन महीं नहीं हो गए हम घर भी आगए जब मैं वीडियो डाल लों बट एक चीज आप लोगों को जरूर कहना चाहूंगा कि लाइफ में किसी भी दोस्त के साथ ट्रेवल क खजूरी आपना गया है ठीक है इसके बाद राइट टन लेंगे सिगनेचर ब्रीच की तरफ पहुंच जाएंगे हम लोग तो आप देखो रोड का इंजोए लो ठीक है बैक्राउंड मुजिक लगा देता हूं कुछ कॉपी राइट फरी मिलता है नहीं मिलता तो कोई बात ह सब्सक्राइब कर लेना एक्षा हो तो मुझे पता है कि फेलिंग थोड़ा नर्वस ना की पता नहीं मेरे से तो बहुत खतरना वीडियो बनाते हैं सारे व्लॉगिंग वाले जो ट्रेवल व्लॉगर्स होते हैं अपनी तो एक परसेंट भी नहीं है पर कोई नहीं इसको बनने में लगबक 10 सार लगे और मुझे लगता है सबसे बड़ा भूटाल अगर दिली में देखा जाए तो इस ब्रीच का ही निकलेगा एनिवेज कोई सीरियस मत ले ले ना मेरी इस बात हो ठीक है इसमें लाइट जलती है हाला कि यहां पर भी काफी सारे अक्सिडें फिर जो मुझे कोई लगता है ना वो यही है कि हमें पूरे रस्ते में कहीं ट्रैफिक नहीं मिला अपन लोग मस्त पहुंच गया है मैं और पापा जी और बड़ा मतलब यार सीरियस ली ना मैं कौंगा मस्त मजा आया सुपर सुब जाने में पापा के साथ अलगी लेवल का है तो ठीक है अब आगे रोड देख लो आप कैसा है दिल्ली का मला ट्रैसिक कितना रहता है सुबह क्यों निकलना चीज और है एक चीज और दिल्ली में जो ठंड है और राजिस्थान में उसका अंतर देखना आप कितना बड़े वाला है ठीक है और यह जो बाइक हम ले जा गया उसके बाद ठीक है अभी तो यह 60-70 से ऊपर नहीं चला रहे हैं पापा कहीं भी इसको और पापा मुझे चलाने भी नहीं देरे फुल जो उसमें कि हां में लेके चलूंगा और उस यात्रा से आने के बाद इस बाई ने इतने धोके दिए कि एक महीने सर्वी सेंटर मे पड़ी रही पर यात्रा के दोरान जो हमारी राइट थी उसमें कोई दिक्कत ने भी बैस्ट पाटी है और बस दीरे दीरे गए दीरे दीरे आगे हम लोग और महां की बहुत मतलब यह तीन या चार वीडियो में पूरी जर्णी एक दिन की खतम हो जाएगी सिगनेचर ब्र पाजी के दर्शन करने वालों रूट का आप लोग पहुंच जा हुए तो इस रोड़ पे स्पीड लिमिट है मेरी इकाल से 60 या 70 तो आपकी गाड़ी है और आप इससे उपर जाते हैं तो 60 62 पर आपका चालान हो सकता है कि थोड़ा थोड़ा ट्रैसिक यहां में मिलना सुरू हुआ ज्यादा नहीं थोड़ा करनाल बाई पास्ते की यहां से जो ट्रैसिक करनाल की साइड जाएगा वह लैप यह वाला कट जो आपने देखा और जिनको खार्टी से आम यहां कहीं और जाना है हर्याना उगरा मैं कि दर से भी आप यहां राजिस्थान तो यहां से भी जा सकते हैं यहां से सीरा चले गए लेफ्ट में मैट हो जाई है देख लो आप भाई सावी जो फॉन है एक 70 प्रो मुझे यह बेखना पड़ रहा है कि कुछ कारणों से पर सीरियस बता रहूंग एक नंबर फॉन है इ क्या गहना चारण और क्यों एनिवेज आज यह फॉन मेरे बात है तल सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर चल चला जाएगा झाल पास भी यह जो होता है न वहां से आपको राइट लेना अपड़ लें से और राइट लेके सीधा आपको रोठ चट जाना एं तरफ जो यह गृत खरी है इंसे राइट हो जाना है तो छे बजे से सब्सक्राइब हो गया था था निंग निकली आया आ चीज और अम जो आप देख रहो ना चल अगले अपते प्लैन है मैंने पापा से पुछा वागरे हां चलना और दोन और मैं और पापा साथ में निकल लिए अब भी तो बहुत सारे प्लैन बन गया भाई पापा के साथ अभी अपना वल्ल टूर वाली राइड खतम करने के बाद ना अब पापा के साथ पूरा इंडिया ट्रेवल गरना आप तो मुमी पापा के साथ यह हमारा पहला इस्टाप लिया हमने यह है मुंडगा पार गरगे इंडेस्ट्रियल मैट्र स्टेशन क्योंकि यह जो आप देखरों ना मेरे फेस पे गोप्रो का माउंट यह क्या है माउंट लगा लिया मैंने पर गोप्रो जो था सालू ने एमाज़न से ओर्डर गदा था वो चाइनीज सा बेज दिया जियोगा फॉन आता है ना वैसी के लिए टीप गोप्रोगी और यह वो सब्सक्राइब कर लेते हैं क्योंकि सब्सक्राइब कर लेते हैं काफी चीज शीख नहीं पड़ेंगी आप यहां पर हमने पूचा भया कि मैंने चलो पाप बोले हैं रस्ता पूचले बटा कहीं पागल बन जाए दोना बाप वेटेगा आप डर रहे हैं क्योंकि भाई पाथ पैट्रोल की निया बादर टाइम की काफी टाइम वेस्ट हो जाए अगल सब्सक्राइब तो अब एक अंकल है देखो रास्ता एक सब्सक्राइब अलग वात है ऐसे नाला एक जो आपको उल्टा सुना दें नहीं तो बागी तो जाधा तर लोगना बहुत अच्छे होगते हैं यार इविन आपको रस्ता पूछना ना बहुत अच्छे से बताते हैं और यहां से चल दिए हम सीधी अपने बावा के दर्शन करने के लिए अग्रसर यह रिक्से वाला गंड़ा बचाने के लिए पूरा रिक्सा बाइक क्या के लिए आया तर दीखा हो तो आपने पीछे अब यह थोड़ा ट्रैफिक वाला एरिया है इसको मैं सुछना हो फास्ट फॉरवड गर देते हैं यहां इसको कट करते हैं और आगे मिलते हैं आप लोगों से थोड़ा और मौसम जो है ना बारीस का हो रहा था इतना ख्याडाना अपने को लगा कि आज बारीस पढ़नी तो अटल है मतलब और अगर बारीस पढ़ती ना फ्लम बन जाती मेरी और पापा की बहुत गंदे वाली यार कसम से क्योंकि रैंक तो इसी को पहन के अपन लोग चल दिये और अभी आगे देखना क्या खतरनाग मुझे आने वाले हैं और यह जो रोड़ है ना दिन में आओगे ना इस पर तो जहां बहुत अच्छा घासा ट्रैफिक मिलेगा बहुत अच्छा ट्रैफिक झाल कर बहुत आप याद देखरों यह पैरी फैरल है और पैरी फैरल से क्या आपका बहुत सारा ट्राफिक बच जाता है लेकिन जहां तक मुझे पता है पैरी फैरल के फोर विलर एलाव है उनली टू विलर्स एलाव नहीं है टू वील ड्राइब फिकल्स और इसी वज़े से अम लोग उस पर जान नहीं सकते हैं हमें क्यों चालान ठोगवाना अपना सुबह सुबह भाई जितने का चालान होगा उतने में तो अपनी यात्रा पूरी हो जाएगी यह वाली अब इस रोड बे सीधा चलते जाना है पता नहीं कितने किलोमेटर याद नहीं है अब तो दो डाइक जन्वरी में गहेते हैं हम देख लोग मार्च अप्रेल माई जून चल रहे हैं ठेक और यह वीडियो जन्वरी की रिकॉर्ड भी पैंडिंग मैं आज जाल लाँ टाइम ब्रो टाइम टाइम का केल है सारा हमारी बाइक की हाइस्ट इस्विड देख रहे हो साथ एक सट अभी इस वाले रोड पे इतनी गई पर अभी थोड़ी दिर में पापा इतने एनर्जेटिक फील कर लेंगे न असी तक पहुचाएंगे इसको कि हाँ एक्साइटमें है और वैसे भी कोई गेर वगेरा कुछ भी पहने हुए फुन लोगों ना हम दोनों ऐसे जा रहे हैं मैं और कपा अगली राइड जो होगी ना गुजरात वाली पापा के साथ ना उसमें तो पहन के गेर वगेरा ओडर करूंगा और बाइक भी कॉंट जीटी 650 लेने का प्ल पर दिन कि फमत अची थी की बलच गए बास, सम्हाव और देरे देरे पापा स्पीड बढ़ाते हुए पहले एज एवरेज स्पीड हमने मैंटेन करने की सोची थी साथ अब यह चौतर पिछतर तक जा रही है कि देरे देरे अपना वालब समझे रहा जब तक हम पहुंसिए काटे स्याम के दर्शन करने के बाद एक और जाए जीन माता का मंदिर करके न मैं पापा महां जाएंगे और वहां तक कोंस्ते कोंस्ते हमारी स्पीड हो जाएगी कितनी 110 तक कौन जाएगी और अभी मैं बीच हम लोग कहां पहुंच गया मुझे पता नहीं था तो मैंने मैप इससे में रिकॉर्ड कर लिया जजर रोड़ के कोई जगे है यह जहां पर हम है इसकी स्पीड पता नहीं क्यों फूबल मैप की गलत दिखा रहा है यह जो भी है वह एक्ट्वल स्पीड है नहीं वह अप्ड क्या गरना था यह देखा यह ट्रक वाला जो गयाने इतना हरामी है इसने साले ने ना किधर देका नोदर इना पिस्पीड कमकरी खीशते हुए ले गया चोराय पैसे ट्रक आप यह रोड यहां पर भी कन्फ्यूजन थी हमें सही जा रहे हैं गलत जा रहें यह मैंने आगे पीछे करके अड़ कर दिया क्योंकि वीडियो तो पहले रिकॉर्ड हो चुगी है ना तो को यह हमारा सब्सक्राइब यहां पर मैं ठुकते हुए बचाता बहुत बुरी तरह बहुत ही बुरी तरहीं से मतलब मेरे उपर से ने एक रिक्से वाला रिक्सा लेके चलाथा था जिसमें वह लगा लेते हैं अब अरे वह रिक्सा होता है जिसमें इंजन फिट होता है वह वाला था वह एक दम से मेरे लग सकती थी से कैडी वाली साइड वह तो किसमत अच्छी थी यह बाबा आ असिरवात की बैटा तू सही सलामत आजा अभी देवरो इस पीड़ सत्तर सेवेंटी नाइन सिक्टी नाइन तक पहुंच रही है और इस पर यह स्पीड भहुत तगडी लग रही है मैं भगवान का सही बता रहा हूं आप लोगों को मजाग लग रहा होगा कसम से ऐसा फील हो रहा है जैसे हाया भूसा पर बैठके चलना है क्योंकि वाइब्रेशन और फिर आपको पता यह ब्रेक निलेगी उमर जंसी में अगर आपको ब्रेक मानने इससी स्पीड पर और नाब ने तोपा पर आसे ऊपर रहेंगे अ और बजट बड़ा ना अपना थोड़ा ठलका था यह बार जाएंगे तो तो तक्रणा बजट की हां मस्त जगए और भाइक भी मोर कमफोटेवल और मम्मी के साथ यह तो मम्मी पापा मैं फिर तो गाड़ी है दोस्तों दिक्कत क्या है यह एक सपना है मतलब आपका किसी का कुछ सब्सक्राइब नहीं करने के फायद है कि कहीं ट्रेफिक में पारिस का मौसम ता कि डर के मारे एस्टासी हो ल चल रहा है और मुझे ऐसा लग रहा था कि सरसो इसवार सस्ती हो जाएगी हर तरफ देखना हर तरफ आपको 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 आगे पीली-पीली सरसों नजर आएगी थोड़ा कोरा प्लस सरसों असी आगे देखरो यलो वाला जो ट्रक चलना है वो बच्चोवाजी वास उसकी सतर पिचतर स्पीड हमारी असी तरासी तक पहुंच गई मैं बतारों ना धीरे धीरे यह सो भी क्रॉस कर जाएगी मोटर साहिकल अभी 125 सीसी है 125 तक भी पहुंचा देते इसको वह तो मैंने रोग लिया मैं आगा पापा नहीं आपको पापा आप से कहते होंगे ना स्पीड कम कर बेटा स्पीड कम कर मैं पापा से करो पापा यह स्पीड कम करो यार यह बाइक पर असी से उपर नहीं जाना अपने ने पर पापा एक सब पांच एक सब दस लेके जाएंगे अभी इसको आगे मैं यार गलत है मुसकर से 2-3 km चलाई होगी खाली रोड़ती इतने में त इस पूरी ट्रिप के दोरान जो खर्चाइना वो में लास्ट वीडियो में बदा दूं बहुत ही सस्ते में हम लोग हो क्या आगे और एक अंकल है सब इंस्पेक्टर हैं वो उनके घर रुखे मस्त खाया पिया मौच करी अलब मजा आगया एक दम कसम से आप सीरियसली ना राजिस्थान भी अच्छी जगह बहुत अच्छी जगह मैं फर्स्ट टाइम राजिस्थान गया वो भी ऐसे बाइक से तो मुझे मजा तो आया खो आपको हर जगे वो लोग तो मिलेंगे जब आप तीरतिस्तिलों पर जाओगे ना जो आपको काटने की क आपको आवा की वह बहुत गंदी लगेगी बहुत ही गंदी क्योंकि गोप्रो तो है जो वोइस कैंसलेशन कर देगा यह फॉन है कि अधिवन अभी और इस्पीड हमारी बढ़नी चाहिए एटेटू अभी यह 90 भी जाएगी इसी रोड पर क्योंकि हां कोई है नहीं मतलब खाली बढ़ा था कोई भी नहीं था लिट्रली यह पूरा का पूरा रोड खाली बढ़ा है और सबसे बड़ी चीछ पता है कि गाड़ी से जाने का नुक्सान जो मुझे लगा ना पांच यह च्छे टोल है जहां पे आप लोग पैसे दोगे गाड़ी से जाने का फायदा श्री पेगी है दोस्तों कि आप आप लोग कमफर्टेबर हो थोड़ा नहीं तो मजा बाइक क वीडियो बनाईए देखो आज भी राजिस्थान कितना यहां कोई भी गवर्मेंट कितना बच्चों का ध्यान रखते हो बच्चे ऐसे लटक के चल रहें बसमें आपने देखा होगा कि गिर गए तो कई महीनों तक ऐसा हो सकता है पूरी लाइफ स्पाइल हो जाए किसी गवर्मेंट रहती हमने स्टुडेंट्स के लिए यह करा हो बचाने के चक्र में पूरी गाड़ी लेफ्ट में लेकर आगए यार यह तो होता है गड़े के चक्रना बंदे गाड़ी उड़ाते थे सामने वाली कर दो दो अब आगे सेहां यूत लेना पड़ा मेरी बल्रोपी के वजए से कर देटीए कर दो दो सामक्त नहीं आगे अगे तंड बढ़ गई बहुत जादा यहां पे मतला एक्स्ट्रीम लेवल पर हमारे लिए ठंड बहुत जरूरत से जादा हो चुकी है अब आपको बाइक पर पता है पता नहीं चल ला होगा है मतलब वीडियो देखके लगनी रहा होगा लोकल वगयरा कि बंदों को देखके कि ठंड पर थंड इतनी थी यहां कि हाथ पर ना सीरियस ली कांप रहे थे बहुत गंदे वाले एक्स्ट्रीम लेवल पर ऐसा लग रहा था कोई गलती तो नहीं कर दी हमने बदब ऐसे ही आगे जब कि इनल वो थर्मल होते ना वो पहन रखे थे उसके बाप ठंड के मारे हाथ पर कांप रहे थे कुछ इस तरीगे से कि हम लोग ने आगे ने यहां प यहीं डल लगता है बाइक पेना हमारे यहां ट्रेवल करने में इसलिए घरवाले अलाव नहीं करते हैं रोडवीजवाला देखना कैसे गूरेगा जैसे अभी ठोग देगा मुझे पता नहीं साथ में उसको रिकॉर्ड नी कर पाया यह देखना नहीं कर पाया उसका फेस र पापा कितनी चाय लोगे कहते हां एक चाय और पापा के पैर और हाथ ऐसे काम रहते जैसे मैं बताओ क्या बलब समझों जैसे हम लोग ले लगदाग पहुंच गया है और खाली फॉर्मल स्पैन रखे हो और वहां पे दो चाय लिगो चाय भी हाथ में पकड़ती ठंडी हो यार इतनी घंदे वाली ठंड कर ली थी समझों घंदी फिलम बनी होई थी हम लोग भी पर अंकल ने चाय अच्छी बनाई काफी रहत मिली सही बदारों चार यह पांच डिगरी टेंप्रेचर है यहां का और हमारी बाइक लगातार 8090 पर क्रूस कर रही थी तो ठंड लगना वह था क्या गयता है जायज और यह फिर एकदम जब्रजस्त रोड राजिस्थान में रोड अच्छा है सबसे बड़ी बात क्या है यह जो पाहड़ों को काटके बनाए गए नहीं हो मस्ते टोल रोड है वैसे ना आगे टोल टैक्स भी आने वाला है इनका फिर चमखा चलते जाएं नहीं के तो Commonwealth जाविरी इसा यह बात यह यह वार्ना दिक्कत होने के वह रही चांस थे अ करने का मज़ा तभी है जब आप बाइक चलाते हुए कर दो तो इसके लिए गोप्रों वगेरा खरी देंगे थोड़ा समय आने तो और चीज समय आते ही ठरीद लिए और उसके बाद अपना ब्लॉग बनाना शुरू करेंगे मस्क तरीगे से ऐसी बात है तो कि यह फिर देखो आगे यह दूसरी बस है जिसमें बच्चे ऐसे लटके और इसपीट सब्सक्राइब सब्सक्राइब बच्चा गिरा तो पर्मानेंट डिसेवाल है इंडिन रेलवे देख लो बच्वें में देखने के लिए खड़े होते थी नहीं माल गाड़ी है यहां पै अगली वीडियो में मिलते हैं आपको हम लोग सीदा खाट उसे हम बाबा के हैं बाबाइट टेक के लाइए